कि नमस्कार में पीन अले मेरे सिर्वाई में आप सभी दर शुब पर स्वागत थे खबरों के वर्णेस मेले एक नदर हेंड लाइन्स पर्स नाइजिरा में बंदुगदरियों के हमले में सत्रह की मौत ओएसी की इम्रान को पुर्म नसीहत बोले भारत से सीखो निर्मान धिन मकान हो सकते हैं सस्त जीयस्टी काउंसिल कर रही वीचार तो अफ़में बिक्तार थे नाइजिरा की जामफारा में अग्याद बंदुगदरियों के हमले में 17 लोगों की मौत हुई समाचार एजेंसी सिन्वा के मुदाबी की हगठना जामफारा के मारडू में मगाविक गाव में हुई लोगसमा सदेश्या और AIMIM के अध्यक्ष असाद दिन ओवेसी ने पाकिस्तान के ग्रानमंत्री इमरान खान के एक विवादित बयान को लेकर उन पर निशाना सादा है पिछले दिनों इमरान ने कहा था कि वह अनरेंद्र मोधी सरकार को दिखाएंगे कि अलपसंफ़कों से कैसा बरताब किया जलता है नजिली बाइस दिसंबर को वस्तो और सेवाब कर परिशद ने अपनी बैठक में 23 वस्तों पर GST की दर को घटाया था जिसके बाद अगले महिने होने वादी बैठक में यह निर्माना दिन प्लाटो और मकामों पर भी GST को घटागर पांच प्रतिशत करने का विचार कर सकती है तो खबरों में आज के लिए इतना ही MNS दिन दाई की खबर देखने के लिए आज जी प्लाटो से MNS हिंदी एप डौनर करें हमारी चनल को सब्स्क्राइब करें तक लिए धन्यवाद